Hi friends, welcome to my channel. Friends, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि Groww एप्लीकेशन में आप short selling कैसे कर सकते हैं। जी हाँ, आपको इसे इंट्राडे में करना होता है। short selling क्या होता है, जैसे कि कोई स्टॉक मान लो 100 रुपये पे ट्रेड कर रहा है और आपका एनालिसिस ये बोलता है कि ये स्टॉक उस दिन में 90 रुपये पे नीचे आने वाला है, तो आप उसे 100 रुपये पे सेल कर देते हो। आपके पास स्टॉक नहीं है फिर भी आप ब्रोकर से बोरो करके इसे सेल कर देते हो और जैसे ही 90 रुपये आता है आप उससे फिर से बाय कर देते हो और बीच का 10 रुपये आपका प्रॉफिट होता है। अब ये आप फ्यूचर्स में कर सकते हो, ऑप्शंस में कर सकते हो और इक्विटी इंट्राडे में भी कर सकते हो, लेकिन ये सिर्फ इंट्राडे में होता है। फ्यूचर और ऑप्शंस में आप इसे एक्सपायरी तक होल्ड कर सकते हो। जो भी ऑप्शंस आप सेल करोगे एक्सपायरी तक होल्ड करोगे, जो भी फ्यूचर आप सेल करोगे उसे एक्सपायरी तक होल्ड करोगे। लेकिन इक्विटी में आप सिर्फ इसे इंट्राडे में कर सकते हो, यानी कि कोई स्टॉक में आपको शॉर्ट की पोजीशन लेनी है तो सिर्फ वो इंट्राडे में आप ले सकते हैं। अब उसके लिए एनालिसिस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपका एनालिसिस गलत हो गया और स्टॉक ऊपर की साइड में भाग गया तो आपको नुकसान हो सकता है। तो टेक्निकल एनालिसिस करे बगैर short selling ना करें, ये रिस्की होता है। डिस्क्लेमर इसीलिए मैं पहले ही दे रहा हूँ। मैं आपको रैंडम स्टॉक यहाँ पे करके दिखा रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि आपको भी रैंडम चीज़ें करनी है। रैंडम चीज़ों से आपको यहाँ पे नुकसान हो सकता है। पोजीशंस में देखोगे तो अभी देख रहे हैं मेरी एक पोजीशन चल रही है, बहुत छोटी सी पोजीशन है, 2 रुपये 50 पैसे का लॉस हो रहा है, 3 रुपये का लॉस हो रहा है। अब वो बाइंग की पोजीशन है। अब मैं शॉर्ट की पोजीशन बताता हूँ। टॉप लूजर में हम जाएंगे। टॉप लूजर में आप देख सकते हैं बहुत सारे जो स्टॉक है वो रेड में दिखाई देंगे। अब इसमें हम क्या करेंगे, एक शॉर्ट की पोजीशन बना के आपको दिखाने वाले हैं। तो फिलहाल तो मैं जो पोजीशन बनाऊंगा वो बनाऊंगा बर्जर पेंट में। बर्जर पेंट अभी 21 रुपये डाउन चल रहा है, 3.76% डाउन चल रहा है। तो इसमें हम शॉर्ट पोजीशन देखेंगे बनाने की। तो स्टॉक को देखेंगे, चार्ट को देखेंगे, चार्ट में क्या चल रहा है आप देख सकते हैं। चार्ट में अभी फिलहाल देख सकते हैं बहुत बड़ा यहाँ पे डाउनफॉल दिखाई दे रहा है, फिर थोड़ा सा ऊपर आया स्टॉक, फिर यहाँ पे नीचे आने की कोशिश कर रहा है। तो इसको हम फिर से एक बार शॉर्ट करने की कोशिश करेंगे। तो सेल के ऊपर आपको क्लिक करना है। सेल के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे इंट्राडे सेलेक्ट करना है, क्योंकि बर्जर पेंट मेरे पास तो है नहीं होल्डिंग में, तो उसे डायरेक्टली कैसे सेल करूँ। तो इंट्राडे में आपका ब्रोकर ये फैसिलिटी आपको प्रोवाइड करके देता है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, क्वांटिटी एंटर करेंगे। तो जब भी आप short selling करते हो, वो भी इंट्राडे में करते हो, तो आपको मार्जिन मिलता है 5x का, यहाँ पे लेवरेज मिल जाता है, यह भी यहाँ पे लिखा हुआ है। तो अगर मैं 5 क्वांटिटी ट्रेड करना चाहूँ तो मुझे सिर्फ चाहिए 557 रुपये, मेरे पास अभी है 691 रुपये, यानी कि मैं ये सारी चीज़ें कर सकता हूँ। उसके बाद मुझे मार्केट सिलेक्ट करना है या फिर लिमिट सेलेक्ट करना है। अगर मैं यहाँ पे लिमिट सेलेक्ट करता हूँ तो मैं 555.70 पे अगर सेल करना चाहूँ तो वो मैं कर सकता हूँ। हायर प्राइस के ऊपर आपको हमेशा सेल करना है, तो ये प्राइस यहाँ पे आ गई है। सेल के ऊपर क्लिक करना है, ऑर्डर सक्सेसफुल हो गया है। ऑर्डर डिटेल्स में आप देखोगे तो हमने लिमिट ऑर्डर लगाई थी 555.7, रेगुलर सेल इंट्राडे किया था हमने, एवरेज प्राइस है 555.70, डे एंड में हमारी वैलिडिटी कंप्लीट हो जाएगी। पीछे हम जाएंगे तो हमें यहाँ पे पता चलेगा कि फ़िलहाल मार्केट में ये क्या चल रहा है और हमें प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है। तो पोजीशंस में जाएंगे और पोजीशंस में आप देख सकते हो 5 रुपये का प्रॉफिट हमें यहाँ पे होता दिखाई दे रहा है। तो ये शॉर्ट सेलिंग हमने किया 555.7 पे। अब प्राइस क्या चल रही है 554.60, यानी कि 3.5 रुपये का प्रॉफिट हमें सीधे सीधे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। जैसे जैसे प्राइस नीचे आएगी वैसे वैसे हमें यहाँ पे प्रॉफिट दिखाई देगा। और इसको अगर आपको एग्जिट करना है तो वापस ये बाय करना पड़ेगा। अब बाय करने के लिए सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है, एग्जिट के ऊपर क्लिक करना है, बाय की विंडो ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पे आप जैसे ही प्राइस नीचे जाएगा सेम क्वांटिटी के ऊपर वापस बाय ऑर्डर प्लेस कर सकते हो, आपका स्टॉक बाय हो जाएगा और आप इसमें से एग्जिट हो जाएगी। जो भी आपकी प्रॉफिट यहाँ पे चल रही है वो बुक हो जाएगी। जैसे कि यहाँ पे मुझे 8 रुपये का प्रॉफिट हो रहा है तो मैं यहाँ पे एग्जिट करना चाहूँगा, तो सिंपली मार्केट ऑर्डर पे अगर मैं एग्जिट करता हूँ तो मेरा बाय ऑर्डर सक्सेसफुल हो गया, डन हो गया। अब डन होने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो 7 रुपये 50 पैसे का प्रॉफिट हमने यहाँ पे बुक कर लिया है। तो इस तरीके से आप शॉर्ट सेलिंग कर सकते हो Groww एप्लीकेशन में बहुत ही आसानी से। जितना आसानी से मैंने दिखाया उतना आसानी से कभी होता नहीं है। आपको टेक्निकल एनालिसिस प्रॉपर तरीके से आना चाहिए, प्रॉपर तरीके से आपको यहाँ पे एनालिसिस करना चाहिए, उसके बाद ही आप क्या कर सकते हो, शॉर्ट सेलिंग कर सकते हो। तो विदाउट एनालिसिस सारी चीज़ें ना करें। मैंने थोड़ा सा अंदाज़ा लगाया था कि प्राइस नीचे आ सकती है क्योंकि ऑलरेडी डाउनफॉल चल रहा था, इसीलिए मैंने तुरंत यहाँ पे कम क्वांटिटी के साथ 7 रुपये का प्रॉफिट बना लिया। हालांकि प्रॉफिट बहुत कम है, आप बोलेंगे कि भाई इतना सा प्रॉफिट करके क्या करेगा, इतने इससे ज़्यादा तो आप चार्जेस देंगे, मुझे पता है, लेकिन ये एजुकेशन पर्पज़ वीडियो है, इसकी वजह से मैं ये सारी चीज़ें छोटे काउंट पे कर रहा हूँ। अदरवाइज़ मैं बड़े नंबर पे भी कर सकता हूँ, लेकिन अगर मैं बड़े नंबर पे करूँगा तो आप उससे फॉलो करेंगे, 100 क्वांटिटी लेने की कोशिश करेंगे और मैं लॉस झेल सकता हूँ। हो सकता है कोई नया ट्रेडर लॉस ना झेले, इसकी वजह से मैं सारी चीज़ें कम क्वांटिटी में करता हूँ। तो ये सिखाने के लिए सारी चीज़ें चल रही है, ना कि बताने के लिए कि मैं कितना प्रॉफिट कमाता हूँ। वो अपना अपना प्रॉफिट आप कमाओ, अच्छी बात है, लेकिन सारी चीज़ें सीख के करो। I hope आपको पूरा वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर देना। अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। धन्यवाद।